नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities डॉट इन। आज यह तय हो गया कि lalu yadav के परिवार में कुछ भी ठीक नहीं है, न किसी का शासन है न किसी का अनुशासन है। सभी आजाद पंछी की तरह अपने मन का फैसला कर रहे हैं। lalu yadav जब से जेल गए हैं तब से वहां उन्मुक्तता और बढ़ी हुई है। आप देखिए, तेज प्रताप यादव ने अपनी मर्जी से पत्नी Aishwarya Rai को तलाक देने का फैसला करते हैं। तलाक अर्जी दायर करने के पहले वे किसी से मशविरा नहीं करते हैं। ऐसा लगता है कि Tejashwi Yadav को भी अंतिम समय तक पता नहीं चलता है। आ, आज जब यह खबर ब्रेक हो रही थी तो Tejashwi Yadav बिहार में शासन और प्रशासन पर प्रहार कर रहे थे। आज जो पटना में पुलिस का विद्रोह हुआ, महिला आरक्षियों ने विद्रोह किया, उस पर वह सरकार पर कटाक्ष कर रहे थे और ट्वीट-ट्वीट खेल रहे थे। लेकिन इसी ट्वीट-ट्वीट के खेल के बीच सबसे बड़ी खबर आ गई कि उनके बड़े भाई Tej Pratap Yadav ने अपनी पत्नी Aishwarya Rai को तलाक देने की अर्जी दायर कर दी है। अब बताइए, Tejashwi Yadav क्या ट्वीट-ट्वीट खेलेंगे, क्या आप सरकार पर कटाक्ष करेंगे, क्या सरकार पर तंज करेंगे? पूछा तो यही जाएगा कि आपके परिवार में ही शासन अनुशासन नहीं है। और वह Aishwarya Rai जो एक बड़े राजनीतिक घराने से आई, बहुत धूमधाम से शादी हुई। RabriDevi ने कहा कि दुल्हनिया उन्होंने खोजा है, बहू उन्होंने खोजा है, और उस बहुरिया को आप अपने घर में छह महीने तक ठीक से नहीं रख पाए और छह महीने के भीतर ही तलाक तक बात पहुंच गई। आखिर कौन है इसका कसूरवार? बिहार की जनता भी पूछेगी। lalu yadav जेल गए नहीं कि सब कुछ ताश के पत्ते की तरह बिखर गया है lalu yadav की फैमिली में। और यह बड़ा संकट, यह बड़ा संकट पारिवारिक संकट नहीं है सिर्फ, क्योंकि लालू प्रसाद का परिवार बिहार की राजनीति का परिवार है जो बिहार की दिशा तय करता है। तो यह सवाल अब lalu yadav की अनुपस्थिति में पूछा जाएगा कि आपके परिवार की विरासत कैसे संभलेगी। Tej Pratap Yadav और Tejashwi Yadav में विवाद की खबरें बड़ा लगातार चलती रही। कभी Tej Pratap Yadav ने यह कह दिया कि उन्होंने Facebook पर नहीं लिखा, इसके पीछे आरएसएस है, पर वे कभी एक्शन के लिए मोड में नहीं आए। और कभी उन्होंने जब सफाई देने के, देने का समय आया तो कभी कृष्ण बन गए, कभी अर्जुन बन गए। लेकिन ऐसा कौन सा कृष्ण और अर्जुन बनना कि आप अपनी पत्नी को ही तलाक छह महीना के भीतर दे रहे हैं। इस परिवार में खटपट इतना बढ़ गया है कि और आगे क्या होगा क्या नहीं होगा कुछ कहा नहीं जा सकता है। पिछले दो दिनों Tejashwi Yadav बीमार चल रहे हैं। कल वे जहानाबाद नहीं गए। आप शासन और अनुशासन देखिए कि वे जहानाबाद नहीं जाते हैं, कहा जाता है कि वे बीमार हैं।
अब कई लोग बता रहे हैं कि उन्हें इस बात की आहट थी कि तेज प्रताप यादव तलाक की अर्जी दायर करने जा रहे हैं और इस कारण वह बाहर नहीं निकल रहे थे ताकि लोग सवाल पूछने न लगे, क्योंकि सवाल तो पूछे जाएंगे ही। तो Tejashwi Yadav कल जहानाबाद नहीं गए। और आप पार्टी का अनुशासन भी देखिए, Tejashwi Yadav सभा मंच पर उपस्थित नहीं होते हैं जहानाबाद में, उनकी उनकी जो न्याय यात्रा है, और वहां क्या होता है, फैटम फैटी होती है। सुरेंद्र यादव और राजेंद्र यादव के बेटे के समर्थक आपस में भीड़ जाते हैं, मतलब कोई शासन अनुशासन है ही नहीं। और वे Tejashwi Yadav जो रोज ट्वीट ट्वीट खेलकर सरकार पर नीतीश कुमार से, नीतीश चाचा से सवाल पूछते हैं, आज वह खुद सवाल के घेरे में आ गए हैं कि उनके परिवार में क्या है और क्या नहीं बचा है। सभी सभी लोग अपनी जिद पर अड़े हैं। राबड़ी देवी का शासन भी नहीं चल रहा। राबड़ी देवी अपनी दुल्हनिया को, बहुरिया को घर में ठीक से नहीं रख पाई। यह तो सवाल पूछा जाएगा ना, लोग पूछेंगे ना कि आखिर ऐसा क्या हुआ। Aishwarya राय जिसकी शादी तेज प्रताप यादव के साथ तय हुई थी, तो बिहार के लिए बहुत बड़ी खबर थी, क्योंकि Aishwarya राय की पढ़ाई लिखाई तेज प्रताप यादव से बहुत ऊंचे दर्जे की थी, अव्वल दर्जे की थी। तब भी लोग सवाल कर रहे थे कि पता नहीं क्यों दारोगा प्रसाद राय Aishwarya राय के दादा थे और Aishwarya राय के पिता चंद्रिका राय, जो मौजूदा बिहार विधानसभा के सदस्य हैं, राजद के ही सदस्य हैं, lalu yadav के करीबी हैं, बिहार के पूर्व मंत्री हैं, लोग और काफी पढ़े लिखे हैं, तो लोग कह रहे थे कि चंद्रिका राय ने पता नहीं ये, ये बेमेल शादी क्यों तय करी। और शादी के कुछ दिनों बाद से ही खटपट अनबन आप देख रहे थे कि <clears throat> तेज प्रताप यादव पारिवारिक संबंध और वैवाहिक संबंध निपटाने से अधिक कभी मथुरा कभी वृंदावन जाते रहे, वहीं रमते रहे, कभी बांसुरी बजाते रहे, कभी गोपालक बने रहे। आपने यह भी देखा कि शादी बड़े धूम धड़ाके से हुई, उसी शादी के बहाने लालू प्रसाद बाहर आए जेल से, और लेकिन एक हनीमून ट्रिप भी संभव नहीं हो पाया। हनीमून ट्रिप की बात चली कि हनीमून ट्रिप पर जाएंगे, लेकिन हनीमून ट्रिप भी संभव नहीं हो पाया और यह शादी अब टूटने के कगार पर पहुंच गई, तलाक की अर्जी दायर हो गई है। तो खुद लालू प्रसाद का परिवार और बिहार में विरोधी दल के नेता Tejashwi Yadav जो रोज सरकार पर कटाक्ष कर रहे थे, निशाना साध रहे थे, अब उनसे ही सवाल पूछा जाना शुरू होगा कि आप बिहार को संभालने की बात करते हैं, क्या आप अपने परिवार को संभाल पा रहे हैं? क्या आपका परिवार संभला हुआ है? यह कह देने मात्र से कि परिवार में कोई झंझट नहीं है, भाई भाई में कोई तनाव नहीं है। अब भाई भाई की बात छोड़िए, यहां तो पति पत्नी के बीच का रिश्ता खत्म हो गया और वह रिश्ता जिसका गवाह बना बना था बिहार, अभी 12 मई को तो ही शादी हुई थी, अभी आगे कुछ हुआ कहां था, और यह छह महीने के भीतर रिश्ता टूटता है। तो सवाल बहुत हैं, परिवार दोनों सदमे में है। lalu yadav आपको पता है कि रिम्स में भर्ती हैं, रांची रांची में रिम्स में भर्ती हैं। वे उन्हें जैसे ही इस बात की खबर मिली है वे सदमे में आ गए हैं और उन्हें लग रहा है कि परिवार को बचा पाना बड़ा मुश्किल हो गया है। उन्होंने तेज प्रताप यादव को तुरंत रांची आने को कहा है। खबर आ रही है कि Tej Pratap Yadav सड़क मार्ग से रांची के लिए निकल गए हैं। Tejashwi Yadav अपने बंगले पर ही हैं, पर कोहराम तो दोनों ओर है। आज दिन से ही यह खबर चल रही थी, सुबह ही Live Cities को खबर मिली थी, लेकिन हमने तय किया था कि जब तक खबर कंफर्म ना हो जाए इस खबर को ब्रेक नहीं करेंगे। और जब यह खबर कंफर्म हुई, अब तलाक क्यों, इसके पीछे के कई किस्से कहानी भी सामने आने लगे हैं, लेकिन इन किस्से कहानी को सुनाकर हम और झंझट को बढ़ाना नहीं चाहते हैं, क्योंकि जुडिशरी भी, न्यायपालिका भी प्रयास करता है कि रिश्ता, शादी का रिश्ता टूटने के पहले एक बार कहीं से यदि उसे बचाने और की कोशिश की जाए तो बेहतर है। मुझे लगता है कि लालू प्रसाद, जिन्होंने तेज प्रताप यादव को रांची बुलाया है, उनकी अंतिम कोशिश होगी कि इस रिश्ते को बचाया जाए ताकि परिवार की नाक न कटे, क्योंकि तेज प्रताप यादव के फैसले ने परिवार की नाक कटा दी है। और यह तलाक जो है पूरे बिहार में गूंजेगा, देश में गूंजेगा, क्योंकि शादी अभी वही कहते चट मंगनी और पट तलाक वाली स्थिति हो गई। ये छह महीने के भीतर तलाक होता है। और राबड़ी देवी ने क्या किया, क्या नहीं किया, कितनी कोशिश उन्होंने करी, यह बात भी लोग जानना चाहते हैं। इधर चंद्रिका राय के परिवार से, Aishwarya राय के परिवार से क्या कोशिश हुई, उन्होंने बिटिया को समझाने का क्या प्रयास किया, और अब तो लोग पूछेंगे उनसे कि आपने ये क्या समझकर तेज प्रताप यादव के साथ बिटिया की शादी का फैसला किया था, क्योंकि उनके मित्र दबी जुबान से कहा करते थे कि यह कैसी शादी उन्होंने कर ली। लेकिन अब जब तेज प्रताप यादव ने खुद चलकर तलाक का फैसला कर लिया है और कहा है कि Aishwarya राय के साथ नहीं रहना चाहते, तो चंद्रिका राय से भी उनके उनके सगे संबंधी परिवार वाले, आप मना स्थिति सोचिए, यह खबर Aishwarya राय को कितनी तकलीफ दे रही होगी कि छह महीने पहले उसने शादी करी और उनका दुल्हा तेज प्रताप यादव, जो बिहार की राजनीति के सबसे बड़े परिवार से हैं, बिहार में मंत्री रहे हैं, वह तलाक की अर्जी दे रहे हैं। और यह यह म्यूचुअल तलाक नहीं है। Aishwarya राय ने तलाक के लिए कोई पेशकश नहीं की है, खुद फैसला कर लिया तेज प्रताप यादव ने। तेज प्रताप यादव ने फैसला करने के पहले किन लोगों से राय मशविरा किया किसी को पता नहीं है, शायद Tejashwi Yadav को भी पता नहीं है, शायद राबड़ी देवी को भी पता नहीं है, क्योंकि वो अपने मन की चलते हैं, अपने मन का करते हैं। हाँ, तो इस स्थिति में मामला बहुत बिगड़ गया है और आगे आने वाले दिन lalu yadav परिवार के लिए बहुत संकट के दिन है। और यह खबर बुरी खबर हम कह सकते हैं, तलाक बुरी खबर होती है क्योंकि परिवार टूटता है, रिश्ता टूटता है, ठीक चुनाव के पहले हो रहा है। तो यह जो परिवार का घमासान है ना, लालू प्रसाद को राजनीतिक रूप से भी नुकसान पहुंचाएगा, इतना भी तय मानिए। तो ये <coughs> बिहार के लिए बड़ी खबर कि तेज प्रताप यादव तलाक दे रहे हैं, Tejashwi Yadav परेशान हैं, lalu yadav भी परेशान हैं। Tejashwi Yadav ने सरकार पर हमला बोला, ट्वीट-ट्वीट खेल रहे थे, तभी तेज प्रताप यादव की तलाक की खबर आ गई। Tejashwi Yadav अब पता नहीं और कौन सी बात कर पाएंगे जब वो बाहर आएंगे, पब्लिक के बीच जाएंगे, मीडिया के सामने जाएंगे तो लोग उनसे सवाल पूछेंगे। Tej Pratap yadav तो हो सकता है मीडिया से मुखातिब न हो, कहीं Facebook लाइव हो जाए, यह संभव है, पर Tejashwi Yadav को सार्वजनिक जीवन में रहना है, पब्लिक लाइफ में रहना है, उनसे सवाल पूछा जाएगा कि आपके परिवार में क्या चल रहा है, आपके परिवार में इतनी उठापटक क्यों है, क्या कारण है, किस बात का झगड़ा है, किस बात की लड़ाई है। तो Tejashwi Yadav के लिए बहुत कठिन समय आ गया है। lalu yadav तो कठिन दौर में गुजर ही रहे हैं, तो lalu yadav के परिवार, lalu yadav के परिवार में कुछ भी ठीक नहीं है, यह बात पक्की है, यह ध्यान रखने की जरूरत है। तो अब कोर्ट की कार्यवाही शुरू होगी, तलाक की अर्जी दायर हुई है, अब कोर्ट में इस पर तारीखें तय होगी, दोनों पक्षों को नोटिस जाएगा। तो नोटिस जाने के बाद अब कोर्ट को तय करना है कि कैसे तलाक की प्रक्रिया पूर्ण होती है। वैसे लालू प्रसाद, मुझे लगता है लालू प्रसाद और राबड़ी देवी भी, राबड़ी देवी घरेलू महिला हैं, उन्होंने अब तक अब तक गृहस्थ जिंदगी को देखा है, मुख्यमंत्री भले रही लेकिन उन्होंने परिवार को संभाला है। ये कोशिश जरूर करेंगी राबड़ी देवी और lalu yadav तो करेंगे ही कि किसी भी तरीके से इस रिश्ते को बचाया जाए, तलाक से बचा जाए, घमासान से बचा जाए, परिवार में टूट से बचा जाए। तो बिहार में lalu yadav के परिवार के समक्ष सबसे बड़ा संकट पैदा हो गया है। जीत हार तो अलग चीज है, लेकिन परिवार का घमासान इससे ज्यादा खतरनाक है। अब इस मुश्किल दौर से lalu yadav और राबड़ी देवी कैसे बाहर आते हैं देखना होगा। Tejashwi Yadav के सामने भी बहुत कठिन वक्त आ गया है। तो आप देखते रहिए Live Cities dot in. आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद। यदि यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा।